नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दही बल्ले। अब ये जो दही बड़े हैं ना, ये कोई ऐसे वैसे दही बड़े नहीं, ये है Suji besan के दही वड़े। अब काफ़ी लोग इसे दही बल्ले बोलते हैं और काफ़ी लोग इसे दही वड़े बोलते हैं। आप क्या बोलते हैं कमेंट्स में ज़रूर बताना। ये Suji besan के दही वड़े खा के देखिए, आपको मज़ा ही आ जाएगा। बनाने में भी आसान है, तो चलिए शुरू करते हैं। उसके लिए देखो मैंने यहाँ पर ले ली है एक कप सूजी, बारीक वाली ले या मोटी वाली जो आपका घर पर हो। इसके अंदर मैंने आधा कप जितनी दही डाल दी है, स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है और अच्छे से सूजी के अंदर इन सभी चीज़ों को मिला लेंगे। इस तरह से मिलाने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़ा थोड़ा कर कर पानी। तो एक कप सूजी है तो दो कप इसके अंदर आपको पानी डालना है कुछ इस तरह से, और इसे अच्छे से मिलाते जाना है। सच बता रही हूँ, ये खाने में इतने बढ़िया लगते हैं ना दही वड़े, मतलब मैं बता नहीं सकती, इतने स्वाद वाले। अच्छे से मिला लीजिए और मिलाने के बाद इसे ढककर आपको रख देना है सिर्फ दस मिनट के लिए, ज़्यादा मत रखना, दस मिनट काफ़ी है इसे। तो यहाँ पर तकरीबन दस मिनट हो चुके हैं, तो हटा लेंगे ढक्कन को और इसे एक बार अच्छे से मिला लेंगे। इसके अंदर मैंने डाल दिया है आधा कप जितना और पानी, इसे अच्छे से मिला लेंगे और चौथाई चम्मच इसके अंदर बेकिंग सोडा डालकर इसके ऊपर एक चम्मच पानी डालेंगे और इसे फिर से अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने अच्छे से इसे मिला लिया है। और मिलाने के बाद अब देखिए ये Suji besan के दही वड़े हैं, तो मैंने सूजी तो ये इस तरह से हो गई, इसके अंदर मैंने डाल दिया आधा कप बेसन, चौथाई चम्मच जीरा डाल दिया है और साथ ही साथ ना बेसन डाला है ना, तो चार से पाँच चम्मच जितना पानी और डाल देंगे और हाथों की मदद से इसे अच्छे से इस तरह से मिला लेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे कुछ ये ऐसा हो गया है। अब बस इसके लिए मैंने तेल गरम करने रख दिया है। जब ये तेल अच्छा गर्म हो जाएगा ना, तो ये जो दही वड़े के वड़े हैं ना, इस तरह से गरम गरम तेल में डालते जाना है और एकदम ऊपर से कुरकुरे सुनहरा कलर आ जाए तब तक इसे हमें फ्राई कर लेना है, यानी कि तल लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बारी बारी करते हुए मैं इस तरह से डालती जा रही हूँ। बस इस तरह से पलटते रहेंगे, ऊपर से अंदर तक अच्छे से पक जाए, ऊपर से एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी हो जाए, अच्छा कलर आ जाए, तब तक इसे ऐसे ही फ्राई करेंगे। और जैसे ही हो जाए ना, तो मैंने पहले से एक बर्तन में ना पानी डालकर रख दिया था, ये नॉर्मल मटके का ही पानी है। तुरंत ही तेल में से निकाल कर आपको इस पानी के अंदर इसे डाल देना है। पानी के अंदर आपको इसे लगभग दस से बारह मिनट के लिए रखना है ताकि ये दही वड़े सॉफ्ट हो जाए। तो लगभग दस से बारह मिनट हो चुके हैं, तो अब इसे हल्का हल्का दबाना है। देखिए ज़्यादा मत दबाइएगा, हल्का हल्का दबा लीजिए और इसका जो एक्स्ट्रा का पानी है, जो ज़्यादा का पानी है, वो इस तरह से निकल जाएगा। अब दही पड़े हैं तो दही तो पहले चाहिए, तो यहाँ पर मैंने ले लिया है दही। तो ये तकरीबन मैंने लिए एक कप जितनी दही। अच्छे से इसे फेंट लेंगे। ये घर की जमाई ताज़ी दही है, आप मार्केट की भी ले सकते हैं। इसके अंदर मैंने डाल दिया है सबसे पहले नमक, स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और साथ ही साथ ना इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक गिलास जितना पानी।
पानी डालने के बाद इसे हम अच्छे से इस तरह से मिला लेंगे। तो यहाँ पर दही को सबसे पहले फेंट लेना, उसके बाद ही नमक और पानी डालना और अच्छे से इसे मिला लेना। उसके बाद ये बनाए हुए जो वड़े हैं, वो इस तरह से बारी बारी करते हुए हम इसके अंदर डाल देंगे। साथ ही साथ इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ भुना ज़ीरा पाउडर चौथाई चम्मच चौथाई चम्मच काली मिर्ची पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़े से अनार के दाने और लीजिए बनकर तैयार है ये बढ़िया से Suji besan के दही वड़ा। सच बता रही हूँ, ये जितने बनाने में आसान है उससे ज़्यादा ये खाने में बढ़िया लगते हैं। तो आप तो इसे एक बार ज़रूर बनाएं। अगर एक बार बना लिया तो बार बार मेरी गारंटी है, ज़रूर ट्राई करना। और यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.